Hello friends, welcome to my channel. आज मैं बनाऊंगी सर्दियों में खाए जाने वाले nimona rice. हमारे यहाँ पे यूपी में अक्सर ये सर्दियों में बहुत ही ज़्यादा खाया जाता है। अगर सर्दियों में ये rice आपने नहीं खाई तो कुछ नहीं खाया। तो सर्दियों में क्यों आप ये सवाल ज़रूर करोगे, क्योंकि सर्दियों में हरी सब्ज़ी सीज़न के आते हैं भर भर के, तो बहुत ही अच्छा सब्जियाँ ताज़ी ताज़ी आती है। सीज़न के जो सब्ज़ी होती है उसकी तो बात कुछ और ही होता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। हम कैसे बनाते हैं तो वीडियो का एंड तक ज़रूर रहिएगा। तो इस nimona rice को बनाने के लिए सबसे पहले तो हम चावल लेंगे। चावल आप कोई भी क्वालिटी का ले सकते हो। हम जो डेली यूज़ में खाते हैं उसी चावल को हमने यहाँ पे लिया है, ज़ीरा rice, जिसे हम जीरा rice कहते हैं। तो यहाँ पे एक गिलास हमने यानी कि ढाई सौ ग्राम चावल को मेजर करके ले लिया है। सबसे पहले तो हम चावल को अच्छे से वॉश करेंगे दो या तीन पानी से। तो यहाँ पे मैंने चावल को वॉश करके रख दिया है। ये हल्का सा भीगने भी देंगे लगभग दस से पंद्रह मिनट। तब तक हम यहाँ पे हरी चटनी तैयार कर लेंगे जो हम rice के लिए तैयार करेंगे, nimona rice के लिए। इसके लिए हम यहाँ पे आधा बंडल हरी धनिया लेंगे डंडल का साथ में। डंडल कभी भी ना फेंके हरी धनिया का, इसमें बहुत अच्छा खुशबू होती है। और यहाँ पे मैं हरी मिर्ची लूँगी पाँच से छः। हरी मिर्ची मेरी यहाँ पे बहुत तीखी नहीं है, इसलिए मैंने थोड़ी सी ज़्यादा क्वांटिटी में लिया। आधा इंच यहाँ पे अदरक का टुकड़ा और छः से सात का लिया लहसुन का। और यहाँ पे nimona rice है तो यहाँ पे हरी मटर ज़रूर डालें तो इससे कलर बहुत अच्छा आएगा। यहाँ पे मैंने आ, मटर को भी लेते हुए इस तरह से पीस लिया है। बहुत ज़्यादा फाइन नहीं करे, इस तरह से कुछ पीसे। तो यहाँ पे हरी चटनी हमारा तैयार हो चुका है। अब हम rice के लिए कुकर बिठा देते हैं। हम इस rice को कुकर में बनाने वाले हैं और इस nimona rice को आप ऑलवेज मस्टर्ड ऑयल में ही बनाएं, बहुत ही अच्छा लगता है इसका टेस्ट। तो यहाँ पे मैंने मस्टर्ड ऑयल को मिला दिया है डेढ़ चम्मच बराबर। और जैसे अच्छे से हीट हो जाए ऑयल तो यहाँ पे मैं साबुत जीरा को दूंगी और साथ ही साथ हींग को भी मिला दूंगी। और ये दोनों चीज़ चटकने लगे तो यहाँ पे मैंने एक ऑनियन लिया है, इसको भी मिला देना है इस तरह से और थोड़ी देर सेलो फ्राई कर लेना है। कुछ देर भुनने के बाद में इसमें मिला देंगे वही हमने जो बना के रखा था हरी चटनी, इसको भी। और ध्यान में रहे गैस का फ्लेम को कम करें और इसको कलर डाउन नहीं करना है, थोड़ी देर ही इसको भुनना है। आ, क्योंकि हमारा जो ग्रीन कलर है ना चावल की, ये बरकरार रहे इसमें, क्योंकि हम हल्दी मिर्ची पाउडर वगैरह कुछ भी नहीं डालने वाले हैं। बस इसके अंदर में एक चीज़ पड़ेगी, वो है गरम मसाला। साथ ही साथ इसमें एक चम्मच बराबर गरम मसाला डाल देंगे। इसके अलावा इसमें और कोई भी मसाला नहीं पड़ेंगी, ना ही धनिया पाउडर और ना ही जीरा पाउडर, ना ही हल्दी पाउडर, ना ही मिर्ची पाउडर। तो गरम मसाला मिलाने के बाद कुछ देर हमने चलाते हुए भुना। इसके बाद में जो हमने काट के हरी सब्जी रखा हुआ है इसको भी मिला देंगे। यहाँ पे सब्जी में मैंने लिया था फूल गोभी थोड़े बड़े बड़े साइज़ में, और यहाँ पे मैंने आलू को भी बन चॉप करके रखा था पिल आउट करके, और साथ ही में हरी मटर। मटर मैंने आधा कटोरी बराबर लिया था, सारा का क्वान्टिटी बराबर बराबर है।
अब गैस का फ्लेम को हाई करते हुए हम अच्छे से चलाते रहे ताकि मसाला और सब्ज़ी अच्छे से ये हो जाए, थोड़ा देर कुक हो जाए। अगर आप चाहे तो इसके अंदर में थोड़ा सा गाजर भी मिला सकती हो और मैंने साथ ही साथ इसी में नमक भी मिला दिया। नमक थोड़ा स्वाद का हिसाब से कम ज़्यादा आप मिला लें, क्योंकि थोड़ी सी ज़्यादा ही मैंने मिलाई, क्योंकि इसमें बाद में चावल ऐड करेंगे और पानी ऐड करेंगे तो ये अच्छे से मेंटेन हो जाएगा। इस तरह से कंटिन्यू तीन से चार मिनट चलाते हुए सब्ज़ी को कुक करें। तो जैसे सब्ज़ी थोड़ा देर कुक हो जाएगा, जो हमने भिगो के रखा हुआ चावल दाना, उसको भी इसी टाइम में मिला देंगे। और साथ ही साथ कंटिन्यू सारा चीज़ों को इस तरह इस तरह से चलाते हुए थोड़ी देर कुक करेंगे। एक सौंधी सौंधी से खुशबू आने लगेगा थोड़ी देर फ्राई करने के बाद में सारा चीज़ों को। तो उसके बाद में हम यहाँ पे मिला देंगे गर्म पानी। गर्म पानी हम यहाँ पे मेजर से ही मिलाएँगे। हमने एक गिलास चावल लिया था, उसी गिलास से मैं यहाँ पे दो गिलास पानी मिला रही हूँ। पानी मिलाने के बाद में यहाँ पे मैं लेमन का जूस एक मिला रही हूँ और इससे काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है। आपने नोटिस किया होगा इसमें मैंने टमाटर का यूज़ बिल्कुल नहीं किया है। तो चावल खिला खिला बने और टेस्ट दुगना हो, इसलिए लेमन का जूस ज़रूर ऐड करें इसमें, काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है इससे। तो सारा चीज़ों को दोबारा से मिक्सअप कर देंगे लेमन जूस मिलाने के बाद में और एक उबाल आने का यहाँ पे हम वेट करेंगे। जैसे उबाल आने लगे चावल में तो यहाँ पे हम ऊपर से एक चम्मच घी मिला देंगे, इससे काफ़ी अच्छा और भी टेस्ट आएगा। दोबारा से मिलाते हुए चलाएं।
फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और एक प्यारा सा लाइक करना ना भूलें।
इस तरह से एक या दो मिनट के बाद चलाते हुए उबलने देंगे। उसके बाद में इसका प्रेशर कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे। अब प्रेशर कुकर में एकदम लो फ्लेम में यहाँ पे हम एक सीटी आने का वेट करेंगे। यहाँ पे एक सीटी होके हमारा प्रेशर कुकर ठंडा भी हो चुका है। काफ़ी देर पहले मेरा चावल बन चुका था और मैं ठंडा होने का वेट कर रही थी, तो यहाँ पे चला के देखते हैं खिला खिला हमारा nimona rice बन के बिल्कुल तैयार है। ये ठंडी का मौसम में बहुत ही अच्छा लगता है। आप
कभी भी आपको झटपट खाना बनाना हो और सब्ज़ी बनाने का मन ना करे, इस तरह से nimona rice ज़रूर ट्राई कर सकते हो, वो भी स्पेशल सर्दियों का मौसम में तो बिल्कुल ही। और यहाँ पे मैंने पापड़ और सलाद के साथ में और साथ ही साथ आम का अचार का साथ में nimona rice को सर्व किया। आप इसी तरह से सर्व कर सकते हो और आप भी इंजॉय कर सकते हो इस रेसिपी को। होप कि आपने एंजॉय किया हो। अगर चैनल पे पहले बार हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, प्यारा सा लाइक करना ना भूलें, दोस्तों फैमिली में शेयर करें और इतना देर साथ देने के लिए thanks for watching, bye bye.